प्यारे बच्चों, NEW LIGHT NEET के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, हम सब कड़ी मेहनत करके एक उम्मीद से मेडिकल कॉलेज में प्रवेश पाने के लिए आतुर हैं। हमें सजग रहना चाहिए कि कहीं किसी गलती से हमारा लक्ष्य अधूरा न रह जाए। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमने चाहे जितनी पढ़ाई की हो, चाहे जितना पढ़ा हो, चाहे जितनी रातों की नींद हराम की हो, अल्टीमेटली आपको स्कोर मिलेगा ओएमआर सीट से। और यह भी सच है बच्चों कि इस बार का जो neet का पेपर है पिछले सालों के neet के पेपर से बहुत डिफरेंट है। आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, लेकिन ये वीडियो मैं खास तौर से इसलिए बना रहा हूं कि सेक्शन ए और बी में कौन सा सेक्शन आपको पहले अटेम्प्ट करना चाहिए और क्यों। प्यारे बच्चों, हमारे हिसाब से आपको पहले सेक्शन बी अटेम्प्ट करना चाहिए। इसका पहला सबसे बड़ा रीजन तो यह है कि सेक्शन बी में हमारे पास चॉइस है, हमें 15 में से 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अगर आपने बहुत सीरियसली तैयारी की है तो 15 में 10 क्वेश्चन सही करना बिल्कुल बड़ी बात नहीं है। अगर हमने सेक्शन बी में चारों सब्जेक्ट में 10-10 क्वेश्चन सही कर लिए तो 40 इंटू फोर एक सौ साठ नंबर हम लोगों की मुट्ठी में आ जाएंगे। अब अगर हम मिनिमम लेवल की बात करें और जनरल कैंडिडेट की बात करें तो इसके बाद पेपर जैसा भी हो, मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूं, इसके बाद अगर आप 450 स्कोर कर लेंगे और 160 इधर कर लेंगे, 450 प्लस बोल रहा हूं, इट मे बी 460, 470, तो आप बहुत आराम से कॉलेज में आपको प्रवेश मिल जाएगा, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में। अब गलती कहां होगी जरा ध्यान से सुन लीजिए। अगर हमने एक तरफ से पेपर अटेम्प्ट किया और लास्ट वाले सेक्शन बी में आपको पता है कि ये ऊपर से लेकर नीचे के 10 क्वेश्चन चेक होने हैं, क्या होगा एग्जामिनेशन रूम में? जो इन्विजिलेटर होगा, आपका दोस्त नहीं होगा, आपका मित्र नहीं होगा, आपका रिश्तेदार नहीं होगा और आपसे कोई इमोशनल अटैचमेंट भी नहीं होगा, आपका टीचर भी नहीं होगा जिसे साल भर पढ़ा, चलो बच्चों को 2 मिनट और टाइम दे दे, जैसा आप NEW LIGHT में कर लेते हैं, हम भी कर देते हैं भाई चलो दे दो बच्चे को टाइम। ऐसा तो नहीं होना है ना।
उनको तो फटाक से आपकी आंसर शीट लेनी है, अपने इन्विटेशन की फीस लेनी है और फटाक से उनको घर जाना है, कोई सेंटिमेंट्स तो होगा नहीं। अगर उन्होंने जल्दबाजी में आपकी कॉपी छीन ली और हुआ क्या कि आपने ऊपर जल्दी जल्दी में कुछ गलत निशान लग गया और उस जल्दी में आप यहां तक पहुंच नहीं पाए और आपने देखा क्या कि 198, 199, 200 ये क्वेश्चन बहुत आसान थे जो हम कर सकते थे। तो बच्चों घर लौटने के बाद आप अपने को माफ नहीं कर पाओगे और आपको लगेगा इस छोटी सी सिली मिस्टेक की वजह से आपका सिलेक्शन रुक गया। तो सिली मिस्टेक केवल पेपर में नहीं होती है, सिली मिस्टेक आंसर शीट के फिल करने में भी होती है बच्चों। पिछले सालों में भी बहुत सारे बच्चों के ऐसे होते हैं जो दो तीन क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। गलत एक बार उन्होंने क्या किया, अगर ये पूरा गोला भर दिया तो उनके पास कुछ भी नहीं बचता, उसके बाद कुछ भी नहीं बचता बच्चों। इसीलिए हम आपसे कहेंगे पहले तो डाट लगाइएगा, उसके बाद सर्किल करिएगा। मैंने बच्चों से बात की जो हर जगह सेलेक्ट हुए कई जगह, उन्होंने कहा सब गलती हो गई तो सर हमने पेंसिल से डाट लगाना शुरू किया, उसके बाद गोला भरा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपने सेक्शन बी में लास्ट वाले सेक्शन में जल्दबाजी कर दी, टाइम कम मिला, एग्जामिनर ने छीन लिया और आप लोग चलो फटाफट कर देते हैं, तो हो सकता है ऊपर कुछ गलत टिक हो जाए और नीचे वाले आसान क्वेश्चन आपसे छूट जाएं। इसलिए बच्चों मेरी राय है आपको कि आप सेक्शन बी को पहले केयरफुली कर लीजिए, क्योंकि सेक्शन ए में ऐसा कुछ नहीं है, एक तरफ से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। तो 160 क्वेश्चन पहले मुट्ठी में करते हैं हम लोग, फिर सेक्शन ए में 450 के लिए काम करते हैं। वैसे अभी ऑफलाइन टेस्ट हो रहे हैं, आपको जिसमें भी सुविधा लगती हो अपने हिसाब से करिए, मेरा सजेशन ये है। लेकिन इधर जैसे भी कर लीजिएगा, लेकिन जो लास्ट वाला सेक्शन है उसमें सेक्शन बी जरूर पहले अटेम्प्ट करिएगा। बच्चों टीम NEW LIGHT सजग है, आपके साथ निरंतर लगी हुई है। ये वीडियो मैं सिर्फ इसलिए बना रहा हूं कि एक छोटी सी गलती की वजह से हम लोगों के पूरे साल की मेहनत बेकार न हो जाए। हर बार बच्चों ऐसा होता है, जब सेक्शन ए सेक्शन बी नहीं था तब भी बच्चों को गोले भरने में दिक्कत हो जाती थी लास्ट के क्वेश्चन में। तो बेटा सेक्शन बी को पहले करिएगा, 160 नंबर अपनी मुट्ठी में करिएगा, उसके बाद सेक्शन ए आराम से करिएगा। मेरा ये सजेशन है, बाकी आपको जैसा लगे वैसा कर सकते हैं। थैंक यू सो मच बच्चों for watching the video and all the best for your NEET exam 2021। Thank you so much.